छत्तीसगढ़ राज्य में सरकार ने एक चौंकाने वाला ऐलान किया है। सरकार ने कहा है कि गाय भैंस पालने वाले लोगों से कोरोना लॉकडाउन में इन दिनों डेढ़ रुपए प्रति किलो के हिसाब से गोबर खरीदा जाएगा। प्रदेश की कांग्रेस सरकार के इस फैसले के बाद गाय भैंस पालने वाला तबका बहुत खुश हो गया है। ऐसा देश में संभवतः पहली बार हो रहा है कि कोई सरकार गोबर खरीद रही है। कई जानकारी से ग्रामीण क्षेत्रों में आर्थिक मजबूत करने का एक बड़ा प्रयोग मान रहे हैं। राज्य के कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने खुद इस बारे में घोषणा की है। रविंद्र चौबे ने 4 जुलाई शनिवार को कहा, हमने डेढ़ रुपए प्रति किलो के हिसाब से गोबर खरीदने की अनुशंसा की है। इसे मंत्रिमंडल में पेश किया जाएगा। सब सही रहा तो गांव देहात में 21 जुलाई हरेली त्योहार यानी हरियाली तीज के दिन से गोबर खरीदी की शुरुआत की जाएगी। बता दें कि राज्य सरकार ने गोधन न्याय योजना के नाम से गोबर खरीदने का फैसला पिछले महीने लिया था। हालांकि गोबर खरीदने की दर क्या हो, इसे लेकर संशय था। बहरहाल यह तय है कि राज्य सरकार ने किसानों से डेढ़ रुपए प्रति किलो के हिसाब से गोबर खरीदने का फैसला लिया है। गोबर खरीदने के लिए हाल ही में राज्य सरकार ने मंत्रिमंडलीय उप समिति का गठन किया गया, जिसने गोबर खरीदी की दर पर अंतिम मोहर लगा दी। कृषि मंत्री एवं समिति के अध्यक्ष रविंद्र चौबे के ऐलान से इस पहले इस योजना के बारे में प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि पशु रखने के काम को व्यावसायिक रूप से फायदेमंद बनाने, सड़कों पर आवारा पशु की समस्या से निपटने व पर्यावरण सुरक्षा के लिहाज से योजना महत्वपूर्ण है।
अगर आप ये Video YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये Video देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।